नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको ज़्यादा मात्रा में अगर आप नींबू का सेवन करेंगे तो उससे आपको क्या-क्या नुकसान पहुंच सकते हैं उसके बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, जहां एक और नींबू हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है क्योंकि यह विटामिन सी से भरपूर रहता है, इसीलिए यह हमारी दांतों, बालों, स्किन, इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करेंगे तो इससे हमारे शरीर को बहुत सारे नुकसान भी पहुंच सकते हैं। तो आज हम आपको बताते हैं कि आपको नींबू के सेवन से क्या-क्या नुकसान भी पहुंच सकते हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, नींबू के रस का ज़्यादा सेवन हमारे पेट को ख़राब भी कर सकता है क्योंकि यह एसिडिटी लेवल को बरकरार रखता है, जिससे कि भोजन को पचने में आसानी रहती है। कभी-कभी भोजन को पचाने के लिए एसिडिटी भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, लेकिन इसका स्तर ज़्यादा बढ़ने से पेट में दर्द और एसिड रिफ्लेक्स और जलन की समस्याएं भी बढ़ जाती हैं। इसलिए इससे बचने के लिए कम मात्रा में नींबू का रस लीजिए या फिर इसे खाने के साथ या फिर पानी में मिलाकर ही इसका सेवन कीजिए। दोस्तों, वहीं नींबू में मौजूद साइट्रिक और एस्कॉर्बिक एसिड मजबूत एंटीमाइक्रोबियल होता है जो कि मुंह के संक्रमण को रोकते हैं, लेकिन नींबू का ज़्यादा सेवन श्लेष्म झिल्ली को नुकसान पहुंचा सकता है, जिससे कि मुंह के छालों की समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है। दोस्तों, नींबू का सेवन कभी-कभी माइग्रेन का कारण भी बन सकता है, इसीलिए कुछ लोगों को इससे एलर्जी भी होती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करेंगे तो यह अस्थमा के लक्षणों को भी बढ़ा सकता है। नींबू का रस शरीर से आयरन को भी अवशोषित कर लेता है, जिसके कारण मतली, डायरिया जैसी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। इसलिए दोस्तों, आप नींबू का ज़्यादा सेवन करते हैं तो इसका सेवन कम मात्रा में कीजिए, नहीं तो इससे आपके शरीर को नुकसान भी पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।